हेलो बच्चों, आज हम class 8 की बुक it so happened का lesson 5 princess September पढ़ेंगे और इसके जो राइटर हैं वो हैं सॉमरेस्ट मॉगम। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए जब पॉइंट्स ऊपर लिखे हुए हैं, हम आपको रीडिंग करेंगे, फिर उसके बाद डिफ़िकल्ट वर्ड्स की मीनिंग बताएंगे और फिर एक्सप्लेनेशन भी बताएंगे। इसके क्वेश्चन आंसर हम already Nautiyal ma'am English Vinglish इसी चैनल पे ऑलरेडी लोड कर चुके हैं। वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर्स आप वहाँ से देख सकते हैं। देखिए, Princess September like each one of her numerous sisters receives a gift of a parrot in a golden cage on her father's birthday. कि princess September एक प्रिंसेस का नाम था, एक राजकुमारी का नाम था। Like each one of her numerous sister, और हर उसकी बहुत सारी बहनें थी, न्यूमरस माने होता है अनगिनत, बहुत सारी बहनें थी और सबको एक गिफ्ट रिसीव हुआ था अपने फादर के बर्थडे पे, एक पैरेट गोल्डन केज में, एक सोने के पिंजड़े में एक पैरेट उसके फादर के बर्थडे पे सारी बहनों को और princess September को दिया गया था। पॉइंट टू देखिए, the parrot dies and by chance a singing bird comes in its place. और वो जो पैरेट जो था princess September का, उसकी डेथ हो गई और चांस की बात है कि एक सिंगिंग बर्ड, एक गाने वाली चिड़िया जो थी उसके जगह आई। तो पॉइंट थ्री देखिए, the princess shows off her pet to her sister who advised her to put in a cage. और जब प्रिंसेस जो राजकुमारी सितंबर थी उसने उस चिड़िया को अपनी बहनों को दिखाया तो उनकी बहनों ने उसको एडवाइस दी, सलाह दी कि उसको पिंजड़े में रख दें। Put it in a cage का मतलब है कि उसको पिंजड़े में रख दीजिए। Now see, the king and queen of Siam had many daughters. जो सियाम एक राज्य का नाम है, देखिए कैपिटल है, प्रॉपर नाउन है। तो किंग और क्वीन जो थे वहाँ के, उनकी कई सारी लड़कियाँ थीं। And the queen said that it that it confuse her to have to remember so many names. और उनकी रानी ने कहा कि इतनी सारी लड़कियों के नाम याद रखने में उन वो बहुत कंफ्यूज हो जाती हैं। One day the king decided to call them January, February, March, though of course in Siamese, till he came to the youngest whom he called September. तब उनके जो वहाँ के राजा थे उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपनी बेटियों को जनवरी, फरवरी, मार्च अपनी लैंग्वेज में, यानी कि जो सियाम राज्य की लैंग्वेज थी उसमें पुकारेंगे। और सबसे छोटी जो डॉटर थी, यंगेस्ट थी, जो सबसे छोटी थी, उसका नाम उन्होंने सितंबर रखा। आगे देखिए, the king of Siam had a peculiar habit. Peculiar habit का मतलब होता है कुछ उनकी खास आदत थी किंग की। Instead of receiving gifts on his birthday he gave them. कि जनरली बच्चों ऐसा होता है कि जब किसी का बर्थडे होता है तो सब लोग उस बर्थडे बॉय या बर्थडे गर्ल को गिफ्ट्स देते हैं, लेकिन इनकी किंग की एक अजीब सी पिक्यूलियर, एक अजीब सी हैबिट थी कि बजाय ये गिफ्ट रिसीव करने के ये अपनी बर्थडे पे सबको गिफ्ट देते थे। One year on his birthday, not having anything else handy, he gave each of his daughters a green parrot in a golden cage. और एक बार अपनी बर्थडे पर इन्होंने कुछ उनको कुछ समझ में नहीं आया कि क्या दूँ, तो हैविंग एनीथिंग एल्स हैंडी ही उन्होंने अपनी सारी बेटियों को एक सोने के पिंजड़े में एक हरा पैरेट दिया, तोता दिया। The princess were very proud of their parrots and they spent an hour every day in teaching them to talk. और जो प्रिंसेस थी, राजकुमारियाँ थी, जिनके नाम हमने पढ़ा कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, ठीक है, यानी कि नौ बेटियाँ थीं उनकी। तो वो बहुत ही प्राउड थी उस तोते को पाकर अपने अपने तोतों पर, और एक घंटा रोज़ वो लोग उस अपने अपने तोतों को टीच करती थी, पढ़ाती थी कि कैसे बात करनी है। Presently all the parrots could say God save the king. और प्रेजेंटली जो जब ये कहानी चल रही है तो उस समय तक सारे पेरेंट पैरेट्स तोते जो थे वो सब सीख गए थे क्या कहना, गॉड सेव the king, भगवान राजा को सुरक्षित रखे। And some of them could say pretty Polly, और कुछ तोते ये भी कहते थे कि pretty Polly in no less than seven oriental language. और ये सब बातें गॉड सेव the king और प्रिटी पॉली लगभग वो सात ओरिएंटल लैंग्वेजेस में कहते थे। ठीक है, ओरिएंटल लैंग्वेज का मतलब देखिए लिखा है कि of the east, the oriental means countries of far east. ठीक है, कि फार ईस्ट की तरफ की जो लैंग्वेजेस थी तो सेवन लैंग्वेजेस में parrots God save the king और प्रिटी पॉली कहते थे। Now come to the page two. ये देखिए राजा जो है, राजा रानी है और इतनी सारी उनकी बेटियां हैं नौ, ठीक है, और सबको सोने के पिंजड़े में एक तोता दे रहे हैं अपनी बर्थडे पे। But one day when Princess September went to say good morning to her parrot, she found it lying dead at the bottom of the golden cage. और एक दिन जब princess September जो थी वो अपने तोते को गुड मॉर्निंग विश करने गई तो उसने देखा कि उसका तोता तो केज में अंदर मरा हुआ पड़ा है। She burst into a flood of tears, she burst into a flood of tears कि वो फूट फूट कर रोई। And nothing that her maids of honour could say comforted her. और जो जितनी भी उसकी जो काम करने वाली थी, उसको हेल्प करने वाली, वो कुछ ऐसा नहीं कर सकी कि जिससे उसको आराम मिले। मेड्स ऑफ ऑनर वाले नीचे देखिए दे दिया भी है कि वुमेन अटेंडिंग the princess, जो उसकी देखभाल के लिए राजा रानी ने रख रखी थी, वो ऐसा कुछ भी नहीं कर सकी जिससे वो चुप हो जाए, उसको आराम मिले। वो फूट फूट कर रोती रही क्योंकि उसका पैरेट मर गया था। She cried so much that the maids of honour not knowing what to do, वो इतना रो रही थी कि उसकी जो काम करने वाली थी, उसकी देखभाल करने वाली, वो समझ नहीं पाई कि क्या करें। टोल्ड the queen, फिर उन्होंने रानी से कहा, यानी कि princess September की मम्मी से कहा। And the queen said it was stuff and nonsense and the child had better go to bed without any supper. Supper कहते हैं बच्चों रात के डिनर को। और जब उनकी मम्मी को पता चला तो उन्होंने कहा कि ये तो बहुत ही नॉनसेंस वाली बात है, है ना, बहुत ही, और और उन्होंने उनकी, उनकी देखभाल करने वाली मेड्स जो थी princess September की, उनसे कहा कि the, the child had better go to bed without any supper, कि इसको खाना वाना मत दो और इसको जाके सुला दो। ठीक है, आगे देखिए, the maids of honour wanted to go to a party, और जो मेड्स ऑफ ऑनर बार बार उनके princess September की देखभाल करने वाली जो लेडीज़ थी उनको कहा जा रहा है। ठीक है, तो उन लोगों को एक पार्टी में जाना था। So they put princess September to bed as quickly as they could and left her by herself. तो उन लोगों को जल्दी से जाके princess September को पलंग पे लेटा दिया जितनी वो जल्दी वो कर सकती थी, और उसको अपने हाल पे छोड़ दिया। And while she lay in her bed, और जब वो अपने बेड पर लेटी हुई थी princess September, crying still even though she felt rather hungry, और वो अभी भी रोए जा रही थी, बजाय से कि उसके भूख लगे, लेकिन वो अभी भी रोए जा रही थी। She saw a little bird hop into her room, और उसने देखा एक छोटी सी चिड़िया हॉप माने कूदना, जंप करना, कर रही थी उसके कमरे में। She wiped her tears and sat up. तब जो princess September थी उसने अपने आँसू पोछे, वाइप माने होता है पोछना और टीयर्स माने होता है आँसू, तो अपने, उसने अपने आँसू पोछे और बैठ गई। Then little bird began to sing and he sang a beautiful song all about the lake in the king's garden and the willow trees and looked at themselves in the still water and the gold, goldfish that glided it and the glided in and out of the branches that were reflected in it. तो फिर से देखिए, बहुत लंबा सेंटेंस है यहाँ पर। Then the little bird began to sing, और वो एक गाना गाने लगी चिड़िया। And he sang a beautiful song, और उसने एक बहुत सुंदर गाना गाया जिसमें किस चीज़ों का वर्णन था, all about the lake in the king's garden, कि झीलों का, राजा के बगीचों का, विलो ट्रीज जो थे, विलो ट्रीज होते हैं बच्चों जिससे क्रिकेट के बैट बनते हैं, ठीक है, विलो ट्रीज का वर्णन था। At that looked at themselves in the still water and the goldfish that glided in and out of the branches that were reflected in it. और जो पेड़ जो थे वो उनका रिफ्लेक्शन जो था पानी में पड़ रहा था, यानी कि उनकी परछाई पेड़ों पे पड़ रही थी, और ऐसा लग रहा था कि गोल्ड फिश जो पानी में है वो पेड़ों पे चल रही हैं, क्योंकि पेड़ों का रिफ्लेक्शन पानी पे पड़ रहा था, पेड़ पानी के अंदर दिखाई दे रहे थे परछाई में, तो और पानी में तो मछलियाँ चल रही थी, लेकिन जैसे लग रहा था कि वो पेड़ों पे चल रही हैं। तो बहुत अच्छा ऐसा बढ़िया सा उसने गाना सुनाया चिड़िया ने princess September को। When he had finished, ही यहाँ पर बर्ड के लिए कहा गया है, और जब उसने अपना गाना ख़त्म कर लिया, the princess was not crying any more, जो राजकुमारी थी अब वो नहीं रो रही थी। And she quite forgot that she had no supper, और वो भूल गई कि उसने खाना भी नहीं खाया है, डिनर भी नहीं किया है। That was a very nice song, और वो बहुत अच्छा गाना था। She said.
The little bird gave her a bow और उसने ऐसा कहा तो लिटिल बर्ड ने उसको झुक के बाव किया, है ना। जैसे बाव करना होता है, जैसे हम लोग जब कोई बच्चे, छोटे बच्चे स्कूल में प्रोग्राम करते तो उसके बाद प्रोग्राम को ख़त्म होने के बाद बाव किया जाता है ना, है ना, थोड़ा सा झुक के अभिवादन किया जाता है, उसको बाव कहते हैं। Would you care to have me in place of your parrot? और चिड़िया ने कहा, सेड the little bird, और छोटी चिड़िया ने उससे कहा कि would you care to have me in place of your parrot, क्या तुम मुझे अपने पैरेट की जगह दे सकती हो, यानी कि पैरेट की, पैरेट की जगह तुम मुझको रख लो। It's true that I am not so pretty to look at, हाँ ये बात सच्ची है कि मैं उतनी प्यारी नहीं हूँ देखने में, but on the other hand I have a much better voice, लेकिन दूसरी तरफ लेकिन मेरी आवाज़ बहुत अच्छी है। ये सब चिड़िया कह रही है princess September से। Princess September clapped her hands with delight, और मारे खुशी के princess September अपनी ताल, अपनी तालियां बजाने लगी। And then the little bird hopped on to the end of her bed and sang her to sleep. और फिर जो है जो छोटी सी चिड़िया थी वो कुदक के फुदक के हॉप करके मतलब जंप करके उसके बेड के किनारे पे बैठ गई, बिस्तर के किनारे पे बैठ गई, and sang her to sleep, और उसको सोलाने के लिए गाना गाने लगी। When she awoke next day the little bird was still there, और जब अगले दिन जो है राजकुमारी प्रिंसेस जागी तो छोटी चिड़िया अभी भी वहाँ पर बैठी थी। And as she opened her eyes he said good morning, और जैसे ही राजकुमारी ने अपनी आंखें खोली तो चिड़िया ने कहा good morning. The maids of honour brought in her breakfast and he ate rice out of her hand and he had his bath in her saucer. और जब मेड ऑफ ऑनर्स यानी कि राजकुमारी की देखभाल करने वाली जो लेडीज़ थी वो ब्रेकफास्ट लाई तो उस चिड़िया ने राइस खाए, चावल खाए राजकुमारी के हाथों से, and he had his bath in her saucer, और उसी प्लेट में उसने नहा भी लिया। He began to sing again so beautifully that the maids of honour were quite surprised. और उस चिड़िया ने इतना सुंदर से गाना गाना शुरू किया कि जो उसकी देखभाल करने वाली लेडीज़ थी वो बहुत आश्चर्यचकित हो गई। सरप्राइज्ड माने आश्चर्यचकित होना। For they had never heard anything like it, क्योंकि उन्होंने कभी भी इस तरह का गाना नहीं सुना था। And Princess September was very proud and happy, और princess September जो थी वो बहुत खुश थी और प्राउड फील कर रही थी, बहुत गर्व महसूस कर रही थी। Now I want to show you to my eight sister, और उसने कहा मुझे तुमको अपनी आठ बहनों को दिखाना है, है ना। Princess September का नाम सबसे छोटी थी वो सितंबर थी, यानी कि नाइन्थ मंथ सितंबर का होता है, तो यानी कि उसकी आठ बड़ी बहनें थी। सेड the princess की मैं तुमको अपनी आठ बहनों को दिखाऊंगी। She stretched out the first finger of her right hand so that it served as a perch and the little bird flew down and sat on it. और उसने अपना जो राइट हैंड था, दायां हाथ जो था, राइट हैंड वाला साइड का हाथ उसने आगे फैलाया और उसकी फर्स्ट फिंगर पे छोट जो पहली उंगली थी आगे बढ़ाई ताकि so that it serve as a perch and the little bird flew down and sat on it, कि ताकि जो है वो एक पर्च का काम करे, एक डाल का काम करे और उस पर चिड़िया आके बैठ सके। तो उसको बैठने के लिए उसने अपने आगे की राइट हैंड की उंगली बढ़ाई। Then followed by her maids of honour, और उसके पीछे पीछे वो उसके काम करने, उसके देखभाल करने वाली मेड्स भी चली। She went through the palace and called on each of her princess, और वो लोग वो उसने महल से के थ्रू गई और उसने सारी अपनी बहनों को बुलाया। And for each of them the little bird sang a different song, और सबके लिए, हर बहन के लिए लिटिल बर्ड ने अलग अलग गाना गाया। ठीक है, ठीक है। पर्च माने देखिए यहाँ पर नीचे दिया भी हुआ है कि place where a bird sits और रेस्ट, है ना, कि जहाँ पर चिड़िया बैठ के आराम करती हैं। ठीक है। Then followed by her maids of honour she went through the palace and called on each of the princess and for each of them the bird sang a different song. But the parrots could only say God save the king. लेकिन जो बाकी बहनों के जो पैरेट्स थे वो सिर्फ एक ही बात कहना जानते थे, गॉड सेव the king, कि भगवान रा, राजा को सुरक्षित रखे, एंड प्रिटी पॉली, और प्रिटी पॉली कहते थे। At last she showed her little bird to the king and the queen, और अंत में रानी जो राजकुमारी प्रिंसेस थी उन्होंने अपनी छोटी चिड़िया को अपने राजा को और रानी को भी दिखाया, यानी कि अपने पेरेंट्स को भी दिखाया। They were surprise and delighted, वे बहुत सरप्राइज्ड हुए और बहुत ही खुश हुए। I knew I was right to send you to bed without any supper, said the queen. और रानी ने कहा कि मैं जानती थी कि मैं ठीक हूँ कि तुमको बिना खाने के बिस्तर पे भेज दिया जाए, यानी सुलाने भेज दिया जाए, क्योंकि एक दिन पहले जब वो पैरट मरा था तो उसने मेड ऑफ उसकी मेड से यही कहा था ना कि इसको बिना खाने के सुला दो, बिना खाना दिए। This bird sings much better than the parrots, said the king. और राजा ने कहा कि भैया ये पैरेट्स से ज़्यादा तो बहुत अच्छा गाती है, पैरेट्स की तुलना में ये चिड़िया तो बहुत अच्छा गाती है। I should have thought you got quite tired of hearing people say God save the king, said the queen. और क्वीन ने कहा कि हमें सोचना चाहिए था कि तुम बहुत थक गए होगे सुनते सुनते कि गॉड सेव the king, क्योंकि सब तोतों को सिर्फ यही बोलना आता था गॉड सेव the king या फिर प्रेटी पॉली है। तो रानी ने ऐसा कहा कि हम लोग को सोचना चाहिए था कि तुम बहुत सुनते सुनते थक गए होगे। I can't think why those girls wanted to teach their parents to so to say it to. मैं मैं सोच नहीं सकती कि ये लड़कियां जो हैं क्यों सिखाना चाहती हैं अपने अपने तोतों को कि ये ऐसे कहो कि God save the king pretty Polly. The sentiment is admirable, said the king, and I never mind how often I hear it. तो एडमायरेबल माने का होता है कि प्रशंसा के योग और सेंटिमेंट्स आपके जो अंदर के दिल के भाव होते हैं। तो आपके दिल के भाव जो है प्रशंसा के योग्य है, राजा ने ऐसा कहा। And I never mind how often I hear, मुझे इसका फ़र्क नहीं पड़ता, मैं इसका बुरा नहीं मानता कि ये बार मैं कितनी बार सुनता हूँ, क्योंकि सारे तोते एक ही बात बोलते थे। तो राजा कहता है ये बात मैं सुन के बार बार बुरा नहीं मानता हूँ। But I do get tired of hearing those parrots say pretty Polly, लेकिन हाँ मैं इस बात से तो थक गया हूँ सुनते सुनते कि पैरेट्स प्रिटी पॉली कहते हैं। They say it in seven different languages said the princess. तो राजकुमारियों ने यानी कि उनकी बेटियों ने कहा कि अरे ये तो वो सात डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में कहते, लैंग्वेजेस में कहते हैं, भाषाओं में कहते हैं, क्योंकि हम लोग पढ़ा था ना ओरिएंटल लैंग्वेजेस में वो बोलते थे pretty Polly. I dare say they do. I dare say का मतलब I agree, I accept that it is true. तो राजा ने कहा कि हाँ मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि ये सही बात है, said the king, but it reminds me too much of my councillors. और पर लेकिन ये बात जो है बार बार प्रिटी पॉली कहना, ये मुझे अपने दरबारियों की याद दिला देती है। काउंसिलर्स होता है दरबारी। They say the same thing in seven different ways and it never means anything in any way they say it. और वे भी एक ही बात को, सेम थिंग को साउथ सेवन डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कहते हैं। It never means anything in any way they say it. चाहे वो किस तरह भी कहें लेकिन एक ही बात को वो लोग भी बार बार दोहराते हैं। जैसे कि आपके, आप लोगों के तोते प्रिटी पॉली कहते हैं, तो ये, ये तोते जब भी प्रिटी पॉली कहते हैं तो मुझे अपने दरबारियों की याद आ जाती है, क्योंकि वो भी ये सब सेम किया करते हैं। ये देखिए राजकुमारी प्रिंसेस है, ये अपनी बर्ड को अपनी राइट हैंड की उंगली पे बैठाई हुई है और ये राजा रानी है। The princess were vexed at this, है ना, वैक्स्ड मतलब वरीड, है ना, चिंतित हो गए। जो प्रिंसेसेस थी यानी राजकुमारियाँ जो थी, प्रिंसेसेस वर वैक्स्ड एट it, वो उस पर चिंता हो गई कि उनके पापा ने ये कह दिया कि उनको प्रिटी पॉली कहते हैं तो उनको इतना अच्छा नहीं लगता, वो ऊब गए इससे। तो इस बात से राजकुमारियाँ जो थी वैक्स्ड हो गई, चिंतित हो गई। And the parrots looked very glum indeed, है ना, और ग्लम का मतलब होता है सैड, और जो तोते थे वो वास्तव में, इंडीड माने वास्तव में बहुत दुखी हो गए, सैड हो गए। But princess September ran through all the rooms of the palace singing like a lark. Lark एक चिड़िया को कहते हैं बच्चों, ठीक है, एक तरह की चिड़िया होती है वो लार्क कहलाती है। While the little bird flew round and round her singing like a nightingale. तो सारी ही जो राजकुमारियाँ थी वो बहुत चिंतित हो गए और सारे तोते भी बहुत उदास हो गए। लेकिन but princess September ran through all the rooms of the palace, लेकिन जो princess September, September थी वो पैलेस के महल के सारे रूम में दौड़ लगा रही थी, सिंगिंग लाइक ए लार्क, और लार्क चिड़िया की तरह गाना गा रही थी। While the little bird flew round and round her singing like a nightingale, और जबकि जो छोटी सी चिड़िया थी वो गोल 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 घूम घूम के गा रही थी लाइक ए नाइटिंगेल, एक बिल्कुल बुलबुल की तरह, नाइटिंगेल चिड़िया की तरह। These went on like This for several days, और ऐसा जो है कई दिनों तक चलता रहा। Then the eight princess put their heads together. Put their heads together का मतलब है सारी आठ बहनों में सितंबर की जो आठ बहनें थी उन्होंने उन्होंने एक मत बनाया, एक बात पे सहमत हुई। They went to September, और वो सब मिलके वो सितंबर के पास गई, यानी princess September के पास गई। And sat down in circle round her, और गोल घेरा बना के उसके चारों तरफ बैठ गई। My poor September, बेचारी सितंबर, they said. दे का मतलब है उन आठ बहनों के लिए जो है ना, जो राजकुमारी सितंबर की बहनें थीं, और उनके नाम थे, I am repeating, January, February, March, April, May, June, July, August. और उन्होंने दे उन्हीं के लिए कहा गया, उनकी बहनों के लिए। We are sorry for the death of your beautiful parrot, और कहते हैं वो सब कि हम बहुत दुखी हैं कि तुम्हारा बहुत सुंदर तोता मर गया। It must be dreadful for you, और ये तुम्हारे लिए बहुत भयानक होगा, है ना। ड्रेडफुल का मतलब होता है बहुत ही भयंकर होगा, कि तुमको बहुत बुरा लगा होगा। आगे देखिए, not to have a pet bird as we have, क्योंकि तुम्हारे पास कोई भी पालतू चिड़िया नहीं है जैसे कि हम लोग के पास है। So we have all put our pocket money together and we are going to buy you a lovely green and yellow parrot. उन्होंने कहा कि तो हम जो है तुम्हारे लिए अपने पॉकेट मनी से सब हम लोग सब लोग अपनी अपनी पॉकेट मनी इकट्ठा करेंगे और उससे तुम्हारे लिए ग्रीन और येलो रंग का पैरेट खरीदेंगे, क्योंकि तुम्हारा पैरेट मर गया है, ये तुम्हारे लिए बहुत दर्दनाक होगा, क्योंकि तुम्हारे पास हम लोगों के जैसा पेट नहीं, तो हम लोग अपने अपने अपनी जेब से जेब खर्च के जो पैसे मिलते हैं वो उसको इकट्ठा करके तुम्हारे लिए ग्रीन और येलो रंग का पैरेट खरीदेंगे। Thank you for nothing said September. और उसकी सितंबर ने कहा कि नहीं thank you, और उसको नहीं चाहिए। I have a pet bird which sings the most charming songs to me. क्या मेरे पास एक मेरी पालतू चिड़िया है जो मेरे लिए जो बहुत सुंदर गाने गाती है मेरे लिए। And I don't know what on earth I should do with a green and yellow parrot. और मुझे नहीं मालूम है कि उस येलो और ग्रीन पैरेट का फिर मैं क्या करूँगी, मेरे पास तो खुद ही एक बहुत अच्छी चिड़िया है जो मेरे लिए गाने गाती है। Well my dear they said, फिर उसकी बहनों ने कहा ओके my dear ठीक है। It is absurd to talk of your bird when the little fellow flies in and out just as he likes. ये लेकिन ये बहुत ही एब्सर्ड है, है ना, कि बहुत एक अजीब सी बात है कि, कि तुम्हारी चिड़िया जो है, जो छोटी सी चिड़िया है वो आती और जाती रहती, इन एंड आउट करती रहती है, मतलब उसके घर उसके पैलेस में रहती नहीं थी, चली जाती थी आ जाती थी, और एज ही लाइक्स जब उसका मन करता था। They looked round the room and raised their eyebrows, और उन दे का मतलब है यहाँ उनकी बहनों के लिए उन्होंने अपनी जो है चारों तरफ नज़रें घुमा के देखा एंड रेज their eyebrows और अपने आईब्रोज उठा के चारों तरफ देखा। आगे देखिए, do do you mind our asking where your bird is now, they said. और उन्होंने कहा क्या तुम बुरा तो नहीं मानोगे अगर हम ये पूछें कि तुम्हारी चिड़िया अभी कहाँ है? He is gone to pay a visit to his father in law, said Princess September. और princess September ने कहा कि जो चिड़िया के फादर इन लॉ जो थे, है ना, वो उनको विजिट, उनको मिलने गई हुई है, है ना। अब चिड़िया के फादर इन लॉ, ठीक है। And what makes you think he will come back, asked the princess princess. और बाकी राजकुमारियों ने पूछा क्या तुम्हें क्या लगता है कि वो वापस आएगी? He always does come back, said September. September ने कहा अरे वो हमेशा वापस आ जाती है। Well my dear, said the eight princess. तब फिर उन आठ राजकुमारियों ने कहा ओके मेरी प्यारी बहन, if you will take our advice, अगर तुम हमारी सलाह मानो, you won't run any risk like that, तुम कोई भी रिस्क मत न, मत लेना। If he comes back, अगर वो चिड़िया वापस आती है, and mind you if he does you will be lucky, और अगर तुम मान लेती हो हमारी बात तो तुम बहुत लकी होगी। Pop him into the cage and keep him there, कि तुम उसको पकड़ के जो है केज में डाल दो। That's the only way you can be sure of him, और सिर्फ यही तरीका है कि तुम उससे श्योर हो सकती हो, क्योंकि चिड़िया जो है आए दिन जब उसका मन होता था तो वो चली जाती थी उड़ के बाहर, और जब होता तो मना आ जाती थी। तो उनकी बहनों ने कहा कि अगर तुम उसको हमेशा के लिए रखना चाहती हो तो उसको अपनी केज में डाल दो, नहीं तो कहीं हो सकता है उसका मन ना हो, ना आए तो तुम क्या करोगी, ये कहने का मतलब था। But I like to have him fly about the room, said the young princess September. और लेकिन जो छोटी princess September थी उसने कहा कि मुझे अच्छा लगता है कि वो कमरे में उड़ती रहती है। Safety first, said her sisters ominously. और उसकी जो, जो सिस्टर्स थी उन्होंने कहा भैया पहले सुरक्षा है ना, ठीक है, पहले सुरक्षा की, की बात होनी चाहिए। और देखिए ओमिनसली माने लिखा है कि थ्रेटनिंगली, उसको डराते हुए कहा है ना, ओमिनसली माने नीचे लिखा हुआ है कि उसको डराते हुए कहा पहले भैया सेफ्टी रखो। They got up and walked out of the room, और वे उठी और कमरे से निकल गई सब सारी बहनें, शेकिंग their heads, और अपना सर हिलाते हुए निकल गई। And they left September very uneasy, और उन्होंने बहुत ही अनईजी फीलिंग में कि बिल्कुल असंतुष्ट कर दिया, बेचैन करके सितंबर को छोड़ के वो अपना सर हिलाते हुए सब चली गई। ठीक है, तो this is the part one. Now see the second part. It seemed to Princess September that her little bird had been away a long time. Something might have happened to him. अब देखिए जब उसकी बहनों ने उसको कान में एक बात डाल दी कि वो कभी भी आ जा सकती है तो कभी भी वापस ना आई तो क्या होगा, तो उसके दिमाग में डाउट आने लगे। और क्या हुआ, it seem to Princess September, और princess September को ऐसा लगा कि that her little bird had been away a long time, कि बहुत देर हो गई है और लिटिल बर्ड अभी तक नहीं आई है, बहुत देर से गई हुई है। Something might have happened to him, कहीं उसको कुछ हो ना गया हो। What With hawks and with snares you never knew what trouble he might get into. Difficult word देखिए, H A W A K S, hawk कहते हैं बाज पक्षी जो होता है, और स्नेयर्स होता है कि कोई फंदा बना के उसको पकड़ ले, है ना, या फिर फुसला ले उसको, तो इसको स्नेयर्स कहते हैं। सो, वो कहती है what with hawks with and with snares you never knew, तुम कभी नहीं जान सकते कि कभी कोई बाज उसको पकड़ ले, बड़ा पक्षी होता है बाज, है ना, या फिर कोई उसको फंदा डाल के पकड़ ले। What trouble he might get into, पता नहीं किस समस्या में वो फंस गई हो, किसी प्रॉब्लम में ना फंस गई हो, ये सब विचार आने लगे उसको। He might forget हर, शायद कहीं उसको भूल गई हो princess September को, ऐसा भी लगने लगा उसको। He might take a fancy to somebody else, और princess September को ऐसा भी लगा कि यार उसको कोई और पसंद आ गया, अभी तक princess September थी तो वहाँ आ जाती थी, और कहीं उसको और पसंद आ गया तो हो सकता है वो उसको princess September को भूल जाए। That would be dreadful, और ड्रेडफुल का मतलब होता है कि ये तो बहुत ही ख़राब होगा, बहुत ही भयंकर होगा उसके लिए। She wished he were safely back again, और वो विश करने लगी, भगवान से प्रार्थना करने लगी कि वो सेफ्टी के संग वापस आ जाए। ना देखिए, suddenly September heard a tweet tweet just behind her ear and she saw the little bird sitting on her shoulder. और देखिए जब वो सोच ही रही थी उसके बारे में, चिड़िया के बारे में उसके तरह तरह के ख्याल आ रहे थे कि कहीं किसी ने पकड़ ना लिया हो, या किसी बाज पक्षी ने ना पकड़ लिया हो, या कहीं वो उसको भूल ना गई हो, या फिर उस चिड़िया को कोई और पसंद ना आ गया हो तो उसको भूल जाए। तो जब वो सोच ही रही थी कि अचानक, सडनली माने होता अचानक, September heard a tweet tweet, September ने एक ट्वीट ट्वीट करके आवाज़ सुनी जस्ट बिहाइंड हर ईयर, और उसके कान के पीछे एक आवाज़ आई ट्वीट ट्वीट। देख रहे फोटो में चिड़िया बोल रही है उसके कान के पीछे। And she saw the little bird sitting on her shoulder, और उसने देखा कि वो छोटी सी चिड़िया जो थी उसके कंधे पे बैठी थी। He had come in so quietly and alighted so softly that she had not heard him, और वो इतनी धीमे से, क्वाइटली होता है, इतनी शांति के संग जो है वो आई, एंड अलाइटेड, और अलाइटेड का मतलब होता है कि नीचे उतरी, इतनी शा-, शांति के संग नीचे उतर के उसके कंधे पे बैठ गई, और इतनी softly that she had not heard this, कि हर्ड हिम, और उसने उसको सुना भी नहीं, उसको महसूस ही नहीं हुआ कि चिड़िया उसके आके कंधे पे बैठ चुकी है। अब देखिए आगे, I wondered what on earth had become of you said the princess. और प्रिंसेस ने कहा कि मुझे जो है बहुत, मैं जानने के लिए उत्सुक थी, वॉन्डर्ड मैंने होता है कि मैं जानना चाहती थी कि भाई दुनिया में तुमको क्या हो गया, तुम कहाँ चले गए, इतनी देर कैसे लग गई। I thought you would wonder that said the little bird. और लिटिल चिड़िया ने कहा, छोटी सी बर्ड ने कहा कि मैंने सोचा था कि तुम चिंतित हो रही होगी। Very nearly didn't come back tonight to all, और the fact is I very nearly didn't come back tonight at all, कि आज मैं आ नहीं सकती थी। हम्म, My father in law was giving a party and they all wanted me to stay but I thought you would be anxious. मेरे मेरे फादर इन लॉ जो थे, फादर इन लॉ का मतलब होता है कि चिड़िया के हस्बैंड के फादर, है ना, उसके ससुर जी, उस उन्होंने एक पार्टी दी थी और वो चाहते थे कि वो उस पार्टी में वहीं पर रुके उस रात। बट I thought, लेकिन चिड़िया कहती कि मैंने सोचा कि you would be anxious, कि तुम चिंता करोगी और इसलिए मैं आ, आ गई, अदरवाइज मैं आने वाली नहीं थी। Under the circumstances, this was a very unfortunate remark for the little bird to make. और इस परिस्थितियों में कि और चिड़िया का ये कहना, ये रिमार्क देना कि मैं आज आने वाली नहीं थी और मैं अपने घर में रुकने वाली थी पार्टी में, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण रहा, क्योंकि पहले से ही उसकी बहनों ने उसके दिमाग में बात डाल दी थी ना कि वो कभी ना आई तो, है ना। और उस, और दुर्भाग्य की बात है कि चिड़िया ने ये बात कह भी थी कि वो आने वाली नहीं थी, तो ये उसके लिए बहुत गलत हो गया इस समय पे कहना। September felt her heart go thump against her chest. और जब चिड़िया की बात है princess September ने सुनी तो उसका हार्ट जो धड़क के ऊपर आ गया, सीने में आ गया। देखिए, September felt her heart go thump, thump माने तो धड़का, अगेंस्ट हर चेस्ट, उसके उसके दिल में बहुत कस के धड़का ऊपर आ गया। And she made up her mind to take no more risk, और उसने अपने दिमाग में सोच लिया कि अब वो और रिस्क नहीं लेगी। She put up her hand and took, आगे देखिए, took hold of the bird, और उसने अपना हाथ लिया और चिड़िया को पकड़ लिया। The bird suspected nothing, और बर्ड को कुछ भी शक नहीं हुआ। सस्पेक्टेड का होता है शक, कुछ नहीं हुआ, क्योंकि वो हमेशा उसे प्यार से डील करती थी ना, तो चिड़िया को कुछ नहीं लगा। And he was so surprise when she carried him over to the cage. और फिर से देखिए, the bird suspected nothing and he was so surprise, और उसको बहुत सरप्राइज हुआ, आश्चर्य हुआ जब princess September जो थी उसको केज के पास ले गई, पिंजड़े के पास। देख रहे हैं फोटो में, पिंजड़े के पास केज में ले आई है चिड़िया को। पॉप्ड हिम इन, पॉप मतलब होता है पुश, उसको धक्का दे दिया अंदर। And shut the door on him that for a moment he could think of nothing to say, और उसने उसको अंदर धक्का दे दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया पिंजड़े का। फॉर एक क्षण के लिए, for a moment he could think of nothing to say, उसको कुछ समझ भी नहीं आया कि वो क्या कहे। But in a moment or two he hopped up to the ivory perch and said, और एक दो क्षण के बाद वो जो थी हॉप्ड माने होता है जंप करने लगी चिड़िया पिंजड़े के अंदर। कहाँ पर वो बैठी थी? आइवरी पर्च होता है, पर्च होता है कि जो चिड़िया को बैठने की जो एक छड़ बारह टाइप की होती है जो आइवरी की बनी होती है। आइवरी होता है हाथी दांत, हाथी दांत की बनी हुई सोने के पिंजरा था, हाथी दांत की उसमें पर्च लगी हुई थी जिसपे वो चिड़िया बैठती थी, है ना। वो उसका अड्डा, उसका जो मचान बनी हुई थी पर्च, है ना, तो उस पर वो कूदने लगी और कहती है what is the joke, ये क्या मजाक है। There is no joke said September, और उसने कहा कि ये कोई मजाक नहीं है।
But some of mama's cats are prowling about tonight and I I think you are much safer in there. और उसने कहा कि आज मामा की कुछ बिल्लियाँ जो हैं वो प्राउल करेंगे। प्राउल करना होता है बच्चों, शिकार के लिए निकलेंगी रात को, है ना। प्राउल अबाउट टू नाइट, आज रात को शिकार के लिए निकलेंगी। एंड I think, और मुझे लगता है कि you are much safer in there, और तुम इस केज में सुरक्षित होगी, अदरवाइज तुमको मम्मा की बिल्लियाँ जो है खा सकती हैं। Well just for this once I don't mind. Okay, फिर चिड़िया ने कहा कि इस बात के लिए तो मैं बुरा नहीं मानूंगी। हम्म, said the little bird, long as you let me out in the morning, so long as you let me in the morning, क्योंकि उसको लगा कि वो सुबह तो उसको बाहर निकाल देगी, तो इसलिए उसने हमको बचाने के लिए कहा। तो उसने कहा ठीक है कोई बात नहीं। He ate a very good supper and then began to sing, और उसने बहुत एक अच्छा डिनर किया, सपर कहते हैं डिनर को, और गाना गाने लगी। But in the middle of his song he stop, लेकिन जब गाना गाते गाते वो रुक गई। I don't know what is the matter with me, he said, but I don't feel like singing tonight. और कहती मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या हो रहा है, लेकिन मुझे ऐसा मन नहीं कर रहा आज गाना गाने का। Very well said September, go to sleep instead. कोई उसने कहा ओके ठीक है तुम सो जाओ। आगे देखिए, so he put his head under his wing and a minute was fast asleep. और फिर उसने, चिड़िया ने अपना जो सर था अपने पंख के नीचे छुपाया और और एक मिनट में बहुत फास्ट अस्लीप, गहरी नींद में सो गई। चिड़ियों को कभी आप लोगों ने देखा है बच्चों, अपना जो सर पंखों के नीचे ढक लेती हैं तब सोती हैं। September went to sleep too, और सितंबर भी सोने चले गए। But when the dawn broke she was awakened by the little bird calling her at the top of his voice. Dawn होता है बच्चों सुबह को कहते हैं, मॉर्निंग को। और जब सुबह की पौ फटी, सुबह सुबह हुई, she was awakened by the little bird calling her at the top of his voice, कि उसको princess September को चिड़िया ने जगा दिया और बहुत तेज तेज, टॉप ऑफ his voice, बहुत तेज तेज चिल्ला रही थी, वेक अप वेक अप, और वो कह रही थी जागो जागो, open the door of this cage and let me out, इस, इस केज का दरवाज़ा खोलो और मुझे बाहर निकालो। I want to have a good fly while the dew is still on the ground. और मुझे ड्यू होता है बच्चों, ओस को कहते हैं, ओस की बूंदें जो होती हैं, कि मुझे जो है उड़ना है बादलों में, और जब तक उससे पहले कि जब तक ड्यू जो है ओस की बूंदें ज़मीन पे हों, क्योंकि जब सूरज निकल आता है तो ओस की बूंदें धीमे धीमे सूख जाती हैं, तो वो जब ओस की बूंदें ज़मीन में थी तभी वो उड़ना चाहते थे। You are much better off where you are, said September. Better off का मतलब है कि ज़्यादा अच्छी जगह पर, तुम जहाँ पर हो वहाँ पर बहुत अच्छी जगह पे हो।
और ऐसा princess September ने कहा let me out let me out said the little bird और वो चिड़िया कहती रही, मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। And he tried to slip through the bars of the cage और फिर जो जो केज की जो पिंजड़े की छड़ें होती है ना, उसमें छोटी छोटी जगह होती है, वहाँ से अपने आप को निकालने की कोशिश करने लगी। बट ऑफ कोर्स कुडेंट लेकिन हाँ कि वो कर नहीं सकी, क्योंकि उसमें से चिड़िया नहीं निकल सकती थी, कम स्पेस होता है। And he beat against the door और वो दरवाजे की तरफ, दरवाजे को मारने लगी। But of course he couldn't open it लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। Then the eight then the eight princess came in and looked at him और तब वो उसकी आठों बहनें जो थी, राजकुमारियाँ, वो आई और उसको देखा चिड़िया को। They told September she was very wise to take their advice और उन बहनों ने princess September से कहा कि तुम बहुत बुद्धिमान हो, क्योंकि तुमने हम लोग की सलाह मान ली। They said he would soon get used to the cage and in a few days would quite forget he had ever been free कि कुछ दिनों में चिड़िया को जो है पिंजड़े की आदत हो जाएगी और वो भूल भी जाएगी कि वो कभी फ्री हुआ करती थी, फ्री आसमान में उड़ा करती थी। The little bird said nothing at all while they were there और लिटिल बर्ड ने कुछ भी नहीं कहा जब वो तक उसकी बहनें वहाँ पर खड़ी थी, लिटिल बर्ड ने कुछ भी नहीं कहा। But as soon as they were gone he began to cry again, let me out, let me out. और जैसे ही उसकी बहनें गई वो फिर से चिल्लाने लगी कि मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। देख रहे हैं। Now come to the other page. Don't be such an old silly said September. और इस तरह की बेवकूफ़ी की बातें मत करो, मूर्ख मत बनो, ऐसा जो है princess September ने चिड़िया से कहा। I have put you in the cage because I am so fond of you. So fond of होता है लव, है ना, कि मैंने तुमको चिड़िया में इस, केज में इसलिए रखा है, पुट माने रखना होता है, कि क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। I know what's good for you much better than you do yourself. मैं जानती हूँ कि तुम्हारे लिए क्या अच्छा है, जितना तुम अपने आप के लिए नहीं जानती हो उससे ज़्यादा मैं जानती हूँ कि तुम्हारे लिए क्या सही है और क्या सही नहीं है। सिंग माई लिटिल सॉन्ग, एक छोटा सा गाना गाओ मेरे लिए, and I will give you a piece of sugar, और मैं तुमको एक चीनी का टुकड़ा दूंगी। But the little bird stood in the corner of the of his cage looking out at the blue sky and never sang a note. और लेकिन जो छोटी सी चिड़िया थी वो केज के कोने पे बैठी रही, है ना, वहीं पर खड़ी रही और looking out at the blue sky, और बाहर खिड़की से नीले आसमान को देखती रही। And never sang a note, एक नोट, एक गाने का टुकड़ा भी नहीं गाया, एक नोट भी नहीं गाया उसने। What is the good of sulking, है ना, what is the good of sulking said September. September ने कहा कि तुम क्यों नाराज़ हो रही हो, सल्किंग होता है नाराज़ होना। Why don't you sing and forget your troubles, तुम क्यों नहीं गाती हो और अपनी परेशानियां क्यों नहीं भूल जाती हो। How can I sing answer the bird. उसने कहा कि मैं कैसे गा सकती हूँ।
I want to see the trees and the lake and the green rice growing in the field. मुझे जो है पेड़ देखने हैं, झील देखनी है और चावल के जो खेत जिसमें चावल पक रहा है वो देखना है, खेत देखने हैं। I will take you out every day she said. और प्रिंसेस ने कहा कि अरे भाई मैं तुमको रोज ले जाऊंगी। It is not the same thing said the little bird. Little bird ने कहा कि ये वो सेम चीज़ नहीं है, तुम ले जाओगी। The rice fields and the lake and the willow trees look quite different when you see them through the bars of a cage. अगर जो है तुम मुझे ले भी जाओगी पिंजड़े में बंद करके, तो जो खेत, चावल के खेत हैं, जो झील है, जो विलो ट्रीज़ हैं, विलो ट्री पेड़ का नाम होता है जिससे क्रिकेट के बैट बनते हैं, ठीक है, तो वो केज की अंदर से देखने से, पिंजड़े के अंदर देखने से दूसरे तरह से दिखाई देते हैं, अच्छे नहीं लगते, जबकि वो खुले हवा, खुले में उड़ के जब देखें तो वो ज़्यादा इंजॉय करती है। The bird wouldn't sing a song and he wouldn't eat a thing. और बर्ड ने एक भी गाना नहीं गाया, ना कुछ खाया। The princess was a little anxious at this. और जो राजकुमारी थी बहुत चिंतित हो गई, एंशियस माने बहुत चिंतित हो गई। And asked her sister what they thought about it. और, और उसने अपनी बहनों से पूछा कि जो वो कुछ सोच रही थी कि क्या, you must be firm they said. और उसकी बहनों ने कहा कि नहीं, तुम फर्म रहो, तुम अपने बात पे जमी रहो। But if it won't, if he won't eat he will die, she answered. लेकिन उसने कहा कि अगर वो खाएगी नहीं तो वो मर जाएगी। That would be very ungrateful, ungrateful of him they said. और उनकी बहनों ने कहा कि ये तो बहुत ही एहसान ना मानने वाली बात होगी। He must know that you are only thinking of his own good. और उस चिड़िया को सोचना चाहिए कि वो तुम, कि तुम जो हो उस चिड़िया के अच्छे के लिए सोच रही हो। If he is obstinate, obstinate माने होता है बच्चों जिद्दी, अगर वो जिद्दी है and dies it will serve him right and you will well rid of him. Rid of होता है बच्चों छुटकारा पाना, कि अगर वो जिद्दी है और वो मर जाती है तो ये सही होगा, क्योंकि और तुम्हें तो छुटकारा भी मिल जाएगा उससे। September didn't see how that was going to do her very much good. और सितंबर ने सोचा कि अब समझ में नहीं आ रहा है उसको कि किस तरह ये, ये उसके लिए कैसे अच्छा होगा, कि अगर वो कुछ खाएगी नहीं मर जाएगी तो वो princess September के लिए कैसे अच्छा होगा, वो छुटकारा कैसे पा जाएगी, उसको कुछ समझ में नहीं आया अपनी बहन की बातें और किस प्रॉब्लम से कैसे निकला जाए। But they were eight to one and all older than she, so she said nothing. और वो सब एक तरफ थी और आठ थी और सब, सब की सब उससे बड़ी थी, तो इसलिए उसने कुछ कहा नहीं। Perhaps he will have got used to his cage by tomorrow, she said. और उसने अपने मन में सोचा कि शायद कल तक उसको पिंजड़े की आदत पड़ जाए, यूज्ड टू होता है मतलब उसको आदत पड़ जाए। And next day when she awoke she cried out good morning in a cheerful voice. और अगले दिन वो जगी तो उसने बहुत ही चीयरफुल वॉइस में, खुशी से भरी आवाज़ में गुड मॉर्निंग उसको विश कहा। She got no answer, लेकिन चिड़िया ने उसको कोई उत्तर नहीं दिया। She jumped out of bed and ran to the cage. वो जल्दी से बिस्तर से उतरी princess September और उस केज के पास गई, पिंजड़े के पास गई। She gave a startled cry, और वो बहुत भौचक्की होकर बहुत रोई, चिल्लाई। For there the little bird lay, for मैंने होता है क्योंकि, लिटिल बर्ड जो थी लेटी पड़ी हुई थी। आगे देखिए next page. At the bottom on his side with his eyes closed, और उसने देखा कि चिड़िया लेटी पड़ी हुई है नीचे पर एक तरफ और उसकी आंखें भी बंद हैं। And he looked as if he were dead, और ऐसा लगा देखने में कि जैसे वो मर गई। She opened the door and putting her hand in lifted him out, और उसने दरवाज़ा खोला, उसको अपने निकाल के बाहर अपने हाथ पे रखा। She gave a sob of relief, she felt that his little heart was still beating, और उसको थोड़ी सी चैन की सांस मिली जब उसने महसूस किया कि उसका हार्ट जो चिड़िया का अभी भी धड़क रहा है। Wake up, wake up little bird, she said. उसने कहा जागो लिटिल बर्ड जागो। She began to cry and her tears fell on the little bird, और वो रोने लगी और उसके आंसू जो थे वो चिड़िया जो उसके हाथ में थी ना उसके ऊपर गिरे। He opened his eyes and saw that the bars of the cage were no longer around him. तब चिड़िया ने अपनी आंखें खोली और उसने देखा कि जो पिंजड़े की जो छड़ें थी वो अब उसकी चारों तरफ नहीं थी, यानी कि उसने महसूस किया कि वो पिंजड़े से बाहर आ गई है। I can not sing unless I am free and if I can not sing I die, he said. और उसने कहा कि जब तक मैं फ्री नहीं होती तब तक मैं नहीं गा सकती, और अगर मैं नहीं गाऊंगी तो मैं मर जाऊंगी। The princess gave a great sob, और प्रिंसेस ने एक बहुत ही भावुक होकर एक सिसकी भरी। Then take your freedom, she said. उसने कहा कि ओके तुम स्वतंत्र हो जाओ। I shut you in a golden cage because I loved you. मैंने तुमको एक सोने के पिंजड़े में इसलिए बंद किया क्योंकि मैं तुमको प्यार करती थी। And wanted to have you all to myself, और चाहती थी कि तुम मेरे लिए रहो। But I never knew it would kill you, लेकिन मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि ये बात तुमको मार डालेगी। I love you enough to let you be happy in your own way, और मैं तुम्हें प्यार करती हूँ और लेकिन मैं खुश भी हूँ कि तुम जो हो खुद खुश रहो। She threw open the window and gently placed the little bird on the sill. Sill होता है बच्चों जो खिड़की की चौखट होती है ना, उसको सिल कहते हैं। और उसने जो है उसका दरवाजा खिड़की खोली और उसकी बहुत ही सॉफ्टली जेंटली उसको सिल पे रख दिया, चौखट, खिड़की की चौखट पे रख दिया। He shook himself a little, और चिड़िया ने अपने आप को थोड़ा हिलाया। Come and go as you will little bird, she said. और उसने कहा जब मन चाहे आओ और जब मन चाहे जाओ। I will never put you in a cage any more, अब मैं तुमको कभी भी केज में नहीं रखूँगी। I will come because I love you.
Little princess, said the bird. लेकिन चिड़िया ने कहा कि मैं तुम्हारे पास आऊँगी क्योंकि मैं तुमसे प्यार करती हूँ। And I will sing you the loveliest song I know, और मैं तुम्हारे लिए सबसे प्यारा गाना गाऊंगी जो कि मैं जानती हूँ, उनमें से सबसे प्यारा गाना गाऊंगी। I shall go far away, मैं बहुत दूर जाऊंगी, but I shall always come back and I shall never forget you, लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे पास आऊँगी और कभी भी तुमको नहीं भूलूंगी। ही गेव हिमसेल्फ, देखिए नेक्स्ट पेज, देखिए जो चौखट पे रखा हुआ है, देखिए सिल पे हाथ रखे हुए, और ये अगला लाइन देखिए, shall give always come back and shall never forget you, और मैं हमेशा तुम्हारे पास आऊँगी तो कभी भी तुमको नहीं भूलूंगी। He gave himself another shake, और उसने अपने आप को फिर से हिलाया। Good gracious me, how stiff I am, he exclaimed. और गुड ग्रेशियस मी होता है कि तुमने मुझ, मुझ पे कृपा की। How stiff I am, मैं कितनी अकड़ गई हूँ, और क्योंकि वो पिंजड़े में बंद बंद है ना, खुल के उड़ नहीं पाई, तो कहती है how stiff I am, मैं कितनी अकड़ गई हूँ। ही एक्सक्लेम्ड, उसने ऐसा बोला। Then he opened his wings and flew right away into the blue. और ब्लू का मतलब है यहाँ पर नीले आसमान में, और उसने अपने पंख खोले और वो सीधे आसमान में उड़ गई। But the little princess burst into tears, for it it for it is very difficult to put the happiness of someone you love before you own. लेकिन वो तो उड़ गई, लेकिन जो princess September थी वो बहुत कस के फूट फूट के रोई। Because for माने होता है because it is very difficult to put the happiness of someone you love before you own, क्योंकि ये बहुत मुश्किल होता है कि अगर आप जिसको प्यार करें उसकी खुशी पहले रखें, ठीक है ना। आगे देखिए, and with her little bird far out of sight she felt, और जब चिड़िया उसकी आंखों से दूर ओझल हो गई, उड़ गई, तो उसने महसूस किया ऑल ऑफ ए सडन, एकदम से कि वेरी लोनली, और अपने आप को बहुत ही अकेला महसूस किया। When her sisters knew what had happened they mocked her, और जब उनकी बहनों को पता चला उसकी, तो वो स-, उन लोग ने उसका मजाक बनाया, मॉक्ड होता है मजाक बनाया, एंड सेड, और उन्होंने कहा that the little bird would never return, कि वो छोटी चिड़िया कभी भी वापस नहीं आएगी। But he did at last, लेकिन ही डिड, ही मतलब इस चिड़िया के लिए कहा गया कि लेकिन उसने ऐसा किया, यानी कि वो वापस आई अंत में। And he sat on September shoulder, और वो चिड़िया सितंबर के कंधे पे बैठ गई। And ate out of her hand and sang her the beautiful song, और उसने सितंबर के हाथों से खाना खाया और बहुत सुंदर सा गाना गाया उसके लिए। He had learned while he was flying up and down the fair places to the world. और I'm uh, repeating this line. And he sat on September's shoulder and ate out of her hand and sang her the beautiful song he had learned while he was flying up and down the into Down the fair places of the world. और ये गाना उसने तब सीखा था जब वो दुनिया के बहुत सुंदर सुंदर जगहों पे उड़ रही थी और उसने तब वहाँ पर ये सब गाने सीखे थे। September kept her window open day and night. और princess September थी, थी वो हर समय रात दिन अपनी खिड़की खुली रखती थी, सो that ताकि the little bird might come into her room whenever he felt inclined. जब भी चिड़िया को लगे, इंक्लाइंड होते, जब भी वो महसूस करे तो वो आ जा सके, इसलिए हमेशा रात दिन खिड़की खुली रहती थी। And this was very good for her, so she grew extremely beautiful. और ये उसके लिए बहुत अच्छा था है, और चिड़िया आती जाती थी और इस वजह से वो खुश रहती थी। और वो बहुत ही जब बड़ी हुई तो एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर लगी Princess September. And when she was old enough she married the king of the Cambodia and was carried on a white elephant all the way to the city in which the king lived. और जब वो बड़ी हुई, शादी के लायक हुई, तो कंबोडिया के राजा से उसकी शादी हो गई और उसको एक सफ़ेद हाथी पर, जहाँ पर कंबोडिया का राजा रहता था, वहाँ ले जाया गया। But her sisters never slept with their windows open. लेकिन उसकी जो सिस्टर्स थी, बहनें थी बाकी की आठ, हाँ, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये सब नाम थे उनके, वो कभी भी खिड़की खुली रख के नहीं सो पाई। So they grew extremely ugly as well as disagreeable. So और वो बहुत ही अगली हो गई, बहुत बदसूरत हो गई और डिसएग्रीएबल होता है कि वो कोई भी उनको पसंद नहीं करता था। And when the time came to marry them off, they were given away to the king's councillors with a pound of tea and a Siamese cat. और जब वो अगली हो गई और उनकी शादी का समय आया तो जो किंग राजा के जो दरबारी थे उन्हीं के संग उनकी शादी हो गई और पाव और उनको शादी में पाउंड ऑफ टी, थोड़ी सी चाय और सियामीज कैट दी गई। So this is about the story and the writer is Somerset Maugham. And I have already uploaded question answers of this uh, lesson on the same channel, Nautiyal's Ma'am English Vinglish. Uh, word meaning is, uh, word meanings are also there, so you can see there. Thank you. Work hard. Thank you.